शिवो भार आजा बाबू भार आजो भार फर्स थंडा नहीं लग रहा बाबू ठंड ओरी फर्स थंडा बच्चे भार आजा शिवो नहीं बानेगा नहीं बानेगा हलो नमस्ते रादे रादे कैसे हूँ आप सब आई हो आप लोग बहुत अच्छे होंगे वेलकम टो मैं न्यू ब्लॉग आज बुद्वार है बाइस तारीक है और अभी बज़ रहे हैं साड़े दस नाश्ता हो गया है हम लोगों का और मैं शिमोन को लेके आ गई हूँ उपर वाले रूम में अपने रूम में क्योंकि इसकी मुझे मालिश करनी है और फिर कप्टे चेंज करूंगी लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा डस्टिंग कर रहे हूँ उपर के रूम में क्योंकि सारे बिस तर वगेरा ऐसी फैले वे थे कंबल वंबल तो वो भी समेट के रख ही दूँगी रजाई की कवर तो मैंने दोके रख दिया है और आज मैं रख दूँगी रजाई भी लेकिन कंबल अभी दो-चार दिन के बाद रखोंगी देखती हूं कहीं अगर दुबारा ठंड हो गई फिर निकालना पड़ेगा इसलिए मैंने अभी कंबल नीद हुए है तो यह मैं कुछ दिन के बाद ही धोंगी और वैसे आप लोग पता ही है कि काफी टाइम के बाद मैं ब्लॉग शेर कर रहे हूं क्योंकि लास्ट ब्लॉग मैंने जो शेर किया था वो वेलंटाइन्स कही था और उसके बाद मैंने कोई वीडियो शूट नहीं किया क्योंकि थ नहीं क्यों क्राश को में करताने का इसलिए वीडियो नहीं शूट किया था तो आज मैं कर रहा हूं और अब मैं करूंघ मैं और एड़ा का में कर दिया और आपको मैं बताओ शिमोन जो है खाफी ग्रख सो ब्राइठ बाब गिड़ जाते हैं carry अगर मैं से सुला कि चली जाती हूं नीचे, केटिन में या किसी шьते हैं, तो यह उठ जाएगा, और अगर पहले तो क्या था कि इसके रोणने के आवाज आती थी, तो पता चल जाता था, मुझे कि यह उठ गया है तो मैं आ जाती ती रूम में लेकिन अब यह है शांती से उठता है बिल्कुल पता ही नहीं चलता और उठके फिर भागने की कोशिश करेगा बैड़ पे से और यह तभी नीचे गिर जाता है कई बार यह नीचे गिर चुक है और इतनी चोट लग जा लेकिन फिर भी होई जाता है कि मुझना कुछ चलिए कोई नहीं अब ध्यान रखूंगी मैं ताकि यह गिरे ना अब मैं इसकी मालिश कर चुकी हूं और कपड़े पनाके फिर मैं सुलाओंगी अगर यह सो जाता है तो अच्छा है नहीं तो फिर मम्मी को दे दूंगी नीचे किचन में क्योंकि अभी मुझे खाना बनाना है दिन के लिए सबजी भी बनानी है और रोटी भी अभी सिरफ नाशता ही किया है सब लोगों ने तो अभी मैं फटाफट से इसको सुलाती हूं फिर मैं चलती हूं नीचे किचन में तो चलिए अब चलते, किचन में खाना बनाने है मुझे अबिखे, मैं आगी हुँ सबसे पहले ये थोड़ा सा बरतन वरतन फोटन होुए ये समेड देती हूँ काना जीद के भी बरतन है तो इने फहे फहेले ही धोके, रख देती हैं जी के बषाना जी के बठान में बाकी बठानों के साथ नइंध होती приложji कि हर तरह के बठानों नि राइप ए मैं श्वू कर दो और ये रहा और पैलती हो थैं कि इसमया की थे खान लिख लुआ yönवर खाने के बठान जी तो बढ़ने अलोब आल देती हो मैं जिब तक आलो रोटी सेकूंगी और मैं सोच रही थी रजाई विरक देती हूं गया रेतिक यह बैट के अनदर तो देखते हो पहले अपनाय रोटी का काम कर लेती हो फिर मैं रजाई रखोंगी बैड में झाल झाल रोटी तो मैंने सेख दी है और आलू भी उबल गें ठंडे होने के लिए रख दिया है मैंने आलू उसके बाद फिर सब्जी बनाऊंगी मैं मैं सोचे अब तक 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 मैं जो है रजाई बैड में रख देती हूं जूकि दूली भी रजाई है फिर गंदी होती रहेगी बाहर तो इसलिए मैंने पहले सारा समान निकाल दिया उसमें का फोड़ाबसाफ कर देति हैं दूल और रीटी है и बागी का समान बी इसमें सेट करोगी अब यह दो-तिन न考趣 है और वह धूल निए उनके कवर तो वह अगली बार जब्न लगाऊंगी तब दोऊंगी और बैड में भी देखते हूं कैसे जगा बनाओंगी क्योंकि जगह ही नहीं है समान रखने की और तीन रजाई अभी इसमें और रखनी और बैड पूरा फूल हो रहा है अब देखते हूं जब रखने का टाइम आएगा तब थोड़ा सा समान एड़ेस्ट करके फिर रखोंग तो अब समान में रख दूंगी इसमें और अब मैं बनाओंगी सब्जी अब बैड का समान तो बने सेट कर दिया है अब मैं आगई हूं किचन में और आलू भी चील लिया है मैंने और सिंपल सी सब्जी बना रहे हो मैं प्याज वागर रकूशनी डालोंगी फटाफट से बना लेती हूं मैं क्योंकि सब लोग खाना खाएंगे टाइम भी हो गया है खाने का और शिमोन को भी फिर दूंगी कुछ खाने के लिए किचिटी बना के रख्यों यह मैंने उसके लिए तो वह भी दूंगी मम्मी के पास है भी तो वह नीचे और उठी गया जाता है मैं काम करीती बीच में उठी इंट फटाफट में भाग की इसको लेने के लिए लगता है इसका गिरने के लिए तो मैं फटाफट से गई उसको लेने के लिए ओए मटो μदंग को सभाब जाइँ नीचे जीरा हो गया है अब मैंने इसमें टमाटर हारी मेश डाल दियाए और नामक वेश धनिया और हल्दी और इसके बाद डूत मैं अलू और हारा धनिया धनिया जो है मैं ज़रूद आलती हो सब्जी में क्योंकि मेहका जति और थोड़ा स्वाद भी अच्छा आजाते हैं और कलर भी तो इसलिए मैं हरा दनिया जरूर डालती हूं अगर नहीं है तो अलग बात है मना तो मैं डालती हूं और सब्जी हो गई है तियार हम लोग खाना खाएंगे आईए आप लोग भी खाना खालीजें मारे साथ कि युट करता है ये नियुट अ तो मतलब असे तो आधाना करी तो नहीं खाने है गाना को इस मैं उनक्ता आहिका दोगाना यह जो कि अज़ाइए लिए टाइटा लिए तरिया जिए बहुते हैंसे टाइटा हुआ है गौत की डहाए है कि अज़से तॉबने दिए प्रूमिते हैंसे अज़से बंटाराओ टाजिए जबनाने का चेड़े पूर्दि तो गनाओं आप ते लिए अलबगा अरी मिंच अलाम में पीच्ट लिए में हो जबनाने इस अब तरह एक है यहाँ पर मनिकी दालबर्धे है मूं की परिया पर अच्छी बना लो पहले से टेस्ट करके देखने हैं अच्छी बनी की नहीं कि अच्छी बने देते हैं फिरन टेस्ट करके बताएंगे कि अच्छी बनी की निमनी की विस्टर फेल हुए के पास हुए उसका पता चलेगा थोड़े देर के बाद तो यहां पकाओ माच बतातो हुए दो रो में तो पेल लग सकता हुए अच्छी लग रहे हैं तो अब मैं भी पताओंगे घृट्स अफि थे लिए अगर अच्छी बनी होगी तो देखते हैं कि खाना बन चुका है और नहीं महीं पापा की पलेट लगा रही हूए और ममी के लिए मैंने अलग से बनाईए थी दाल क्योंकि ममी अंड़ा नि खाती हैंच्छ युक्वेंद निंट इ जाते हैं उससे लेकिन मैंने वन फॉर्थ अंडा खाया था और उसके 10 मेट के अंदर ही मुझे वामेटिंग हो गई थी तो मैं अवोईडी करती हु अंडा और इसलिए मैं नहीं खाती है मुझे पसंदी नहीं है स्मेल भी इतनी गंदी लगती है मुझे तो चली खेर हम लोग खाते हैं अब खाना और आप लोग भी खाईए और यह वीडियो में यहीं पर रोकती हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगते तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजएगा और मिलते हैं एक नए अच्छे से ब्लॉग के साथ अब ते के लिए गुड़ नाइट, बाई बाई बादे बादे बादे